आज हम बनाने जा रहे हैं हरी चटनी और बनाने जा रहे हैं imli ki katti mithi chutney। तो सबसे पहले हम बनाएँगे हरी चटनी, जिसके लिए हमने एक मिक्सी का जार लिया है छोटा वाला और उसमें डाला है एक चम्मच नमक, जो कि एक छोटा चम्मच था, आधा चम्मच ज़ीरा लिया है, चार लहसुन की कली ली है, चार हरी मिर्च ली है और ये हमने ये धनिया लिया है। इतना हमने सारा धनिया ले लिया है। और इसमें हम पानी अपने हिसाब से डालेंगे। वैसे तो हमें पानी कम कम ही डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, काफ़ी पतली हो जाएगी। और हमने लिया आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और ये हमने पीस लिया है और ये हमारी green chutney तैयार हो चुकी है। हमें इसे ज़्यादा पतली नहीं रखनी है, हमें इसे इतना ही पतला रखना है। बस मैंने थोड़ा सा आधा कप पानी डाला था इसमें। अब हम बनाएंगे imli ki katti mithi chutney, जिसके लिए मैंने ये एक कटोरी भर के इमली ली थी और इसे मैंने आधा घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था, तीस मिनट समझ लीजिए। और ये अच्छी तरीके से भीग चुकी है। अब हम इसे थोड़ा सा मेश करेंगे हाथों से और अब हम इसे बॉईल होने के लिए रख देंगे। हमने इसमें दो गिलास पानी ऐड कर दिया है और इमली के अंदर, और अब हम इसे पकाएंगे। इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छी तरीके से मेश नहीं हो जाती। हम इस तरीके से इसे चला चला के पाँच मिनट तक इसे पकाना है। अब जब ये पाँच मिनट तक पक जाएगी अच्छे तरीके से, देखिए थोड़ी सी थिक हो गई है। अब इसे हम ठंडा करके इसे छान लेंगे। हम इस तरीके से जितनी भी इमली है ना सब कुछ छान लेंगे और ये जो इसके अंदर से है ना इमली वगैरह सब इसे सब निकाल देंगे, ऐसे फेंक देंगे, हमारे काम का नहीं है। हमने ये सारी इमली का निकाल लिया है गूदा। अब हम एक बर्तन लेंगे, इसमें हमने दो चम्मच ऑयल डाला है और डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा। और जितनी इमली हमने छान के निकाली थी ना वो सारी इमली इसमें डाल देंगे और इसे पकाएंगे। गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक, वो आप टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और डालेंगे आधा चम्मच काला नमक। और ये हमने आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया, ये भी आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये हमने गुड़ लिया है। अब हम इसे इसमें पकाएंगे हल्की आंच में। इसे हमें तब तक पकाना है तब तक कि सारा गुड़ बिल्कुल इसमें मिक्स नहीं हो जाता है और एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए इसमें। इसे हल्की आंच में, हल्के हल्के मीडियम आंच पे इसे पकाते रहना है। ये देखिए अब तो ये बिल्कुल बनने के लिए तैयार हो चुका है और ये देखिए मिक्स हो चुका है और ये पक चुका है।
और अब हम इसे निकालेंगे। हमने गैस बंद कर दी है और ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसे सर्व करेंगे ठंडा करके। और ये हमारी imli ki katti mithi chutney भी रेडी हो गई है।